ट्वेंटी Creation चैनल में आप सभी का स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को टच कीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले।
नमस्कार शिक्षक साथियों, आज हम चर्चा करेंगे विषय 501, जी हाँ, इकाई पाँच से महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर पर। देखिए, पाँच सवाल आपको बताया जाएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल और पाँच बहुविकल्पी सवाल। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, जिला प्राथमिक शिक्षा योजना कब लागू किया गया? डीपीईपी कब लागू किया गया, इसके उद्देश्य लिखिए। तो देखिए, डीपीईपी उन्नीस सौ पंचानवे में आरंभ किया गया। निम्नलिखित उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य देखिए, औपचारिक अथवा गैर औपचारिक शिक्षा के माध्यम से छः से चौदह वर्ष आयु वर्ग के बच्चों के लिए शिक्षा की हंड्रेड परसेंट अभिगम्यता, फिर सौ प्रतिशत पंजीयन तथा अवधारणा, फिर अधिगम के न्यूनतम स्तरों की प्राप्ति, विद्यालयों में प्रगतिरोध और ड्रॉप आउट पर नियंत्रण पाना, फिर अध्यापकों और समाज का क्षमता निर्माण, अधिकतम विकेंद्रीकरण तथा समुदाय की भागीदारी, समाज के प्रत्येक घटक से पंजीयन में वृद्धि करना। तो ये है जिला शिक्षा, जिला प्राथमिक शिक्षा योजना के उद्देश्य। फिर आपका दूसरा सवाल देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। ये आपके एन I S website जो है ऑफिशियल एन I S जो सैंपल क्वेश्चन जारी किया है उसमें भी यह सवाल दिया गया है। प्रारंभिक शिक्षा का सार्वत्रिकरण यूए से क्या तात्पर्य है? ये आपके जो है डीएलएड के पाँच सौ एक में बहुत जगह ये वर्ड आता है कि आखिर है क्या चीज़। आइए देखते हैं इसमें। प्रत्येक व्यक्ति को अपने आप को शिक्षित करने के लिए विद्यालयों की उपलब्धता तथा पढ़ने के लिए समान अवसर प्रदान करना ही प्रारंभिक शिक्षा का सार्वत्रिकीकरण है। तो यह यूई या प्रारंभिक शिक्षा का सार्वत्रिकीकरण, इसे साठ में यूई भी कहते हैं। तो यह है परिभाषा। फिर तीसरा सवाल देखिए, बाल शिक्षा परियोजना कहाँ चलाई गई? तो उत्तर है बाल शिक्षा परियोजना, यह योजना महाराष्ट्र सरकार ने उन्नीस सौ बयासी में यूनिसेफ जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है की सहायता से आरंभ की। इसमें बच इसमें बच्चों को सुंदर रोचक तस्वीरें वाली पुस्तकें निःशुल्क दी जाती थी ताकि पुस्तकों के प्रतिबंधों की रुचि का विकास हो सके तथा फलस्वरूप बच्चे शालाओं में जाना जारी रखे। तो यह जो है मुख्य रूप से महाराष्ट्र सरकार ने उन्नीस सौ बयासी में यूनिसेफ के सहायता से शुरू की थी। फिर चौथा सवाल देखिए, लोक जम्बिश योजना कब और कहाँ चलाई गई, उद्देश्य लिखिए। इसी से रिलेटेड इस इकाई में आपके शिक्षाकर्मी परियोजना भी आते हैं जो राजस्थान सरकार की ही योजना है। तो देखिए, लोक जम्बिश योजना उन्नीस सौ बानवे में, इस योजना को सर्व शिक्षा का लोक अभियान भी कहते हैं। इस योजना को राजस्थान सरकार ने सीडा के सहयोग से चलाई, ठीक है।
फिर निम्नलिखित उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य देखिए, लोक संगठन तथा भागीदारी के माध्यम से वर्ष 2000 तक सबके लिए शिक्षा उपलब्ध कराना। फिर दूसरा उद्देश्य, लड़कियों और महिलाओं पर विशेष ध्यान देते हुए लड़कियों के पंजीयन में सुधार लाना। फिर शिक्षा को समानता का औजार बनाकर महिलाओं का सशक्तिकरण करना, या फिर महिला और पुरुष दोनों में से, दोनों में पंद्रह से पैंतीस वर्ष के आयु वर्ग को अस्सी प्रतिशत तक साक्षर, साक्षरता स्तर बढ़ाना, ये बहुत ही महत्वपूर्ण उद्देश्य ये लोक जम्बिश के हैं। अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और अपने साथियों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आप बेल आइकन को ऑन नहीं किए हैं तो ऑन कर लीजिए, ताकि हम रोज़ जो नए नए टॉपिक पर वीडियो अपलोड करते हैं सबसे पहले जानकारी आप तक पहुंचे। तो देखिए पांचवा सवाल, विद्यालय के बाहर के बच्चों से क्या तात्पर्य है, ऐसे बच्चों के लिए क्या योजना चलाई गई, दो योजना के वर्णन कीजिए। तो देखते हैं विद्यालय के बाहर के बच्चे क्या हैं। तो देखिए उत्तर, बहुत सारे बच्चे गरीबी अथवा अन्य कई कारणों से विद्यालय नहीं आते हैं और यदि आते भी हैं तो बीच में ही विद्यालय छोड़ देते हैं। ऐसे ही बच्चों को जो है विद्यालय के बाहर के बच्चे कहते हैं। ऐसे बच्चों के लिए निम्नलिखित योजना चलाई गई। देखिए मुख्य रूप से चार योजना है, सेतु योजना, इंडस बाल श्रम परियोजना, फिर शक्करशाला, फिर वास्तीशाला। तो यहाँ पर देखते हैं अपन दो साला के, जो है दो योजना के बारे में, सेतु योजना और इंडस बाल श्रम परियोजना के बारे में। तो देखिए सबसे पहले सेतु योजना, सेतु विद्यालय, इन विद्यालयों का उद्देश्य उन विद्यार्थियों को पुनः विद्यालय में पंजीकृत करना था जो बीच में ही विद्यालय छोड़ गए और जो कुछ सीखा था उसे लगभग भूल गए। ऐसे बच्चों को अपनी शिक्षा पूरी करने का अवसर प्रदान करना था। ऐसे बच्चों को लगभग 45 दिनों तक अलग से पढ़ाया जाता और फिर उन्हें नियमित विद्यालय में पंजीकरण के लिए भेज दिया जाता था। तो यह है सेतु विद्यालय। फिर आपका आता है इंडस बाल श्रम परियोजना। बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जो कहीं ना कहीं मजदूरी करते हैं और विद्यालय नहीं जाते। इस परियोजना का उद्देश्य बाल श्रम का उन्मूलन करना, उन बच्चों को साक्षर बनाना था। इसे महाराष्ट्र के पाँच जिलों में कार्यान्वित किया गया। ये जिले थे गोंदिया, अमरावती, जालना, फिर आपका आता है औरंगाबाद तथा मुंबई। इसका दायित्व कुछ स्वयंसेवी संस्थाओं या व्यक्तियों को दिया गया जो जगह-जगह ऐसे बच्चों की तलाश करते थे जो फैक्ट्री, उद्योगों, होटलों आदि में बाल श्रम करते थे। इन्हें लगा लाकर नियमित विद्यालय में भर्ती कराया जाता था और उन्हें छात्रवृत्ति दी जाती थी। तो इस प्रकार से इंडल, इंडस बाल श्रम परियोजना है और सेतु विद्यालय है। फिर आप जो है शक्करशाला और वास्तीशाला के बारे में भी आपके जो pdf में बुक दिया है उसमें आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से पांच बहुत महत्वपूर्ण सवाल हैं, इन्हें आप याद कीजिए, प्रथम सेमेस्टर के लिए काफ़ी उपयोगी हैं। अब देखते हैं पांच बहुविकल्पी सवाल।
प्राथमिक शिक्षा आरंभ होती है शैशवावस्था में या बाल्यावस्था में या किशोरावस्था में या युवावस्था में, तो उत्तर है बाल्यावस्था में। फिर दूसरा सवाल देखिए, चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने के लिए संविधान की धारा के अंतर्गत निर्देशित किया गया है। धारा उनतीस, धारा पंद्रह, धारा पैंतालीस, धारा थर्टी नाइन। तो यहाँ पर देखिए धारा पैंतालीस के बारे में हमने जो है इकाई तीन या चौथा में जो है धारा के बारे में चर्चा किए हैं, तो ये वही धारा है पैंतालीस। फिर देखिए अखिल भारतीय प्राथमिक शिक्षा परिषद का गठन किया गया 1950 में या उन्नीस सौ सत्तावन में या उन्नीस सौ चौंसठ में या उन्नीस सौ पैंसठ में, तो उन्नीस सौ सत्तावन में है। फिर उत्तर चौथा देखिए, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद का गठन किया गया 25 जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को या 1 जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ को या 1 फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ को या 15 अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ को, तो उत्तर है 15 जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को, पहला ऑप्शन। फिर पांचवा सवाल देखिए, उत्तर प्रदेश में जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम संचालित किया गया अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे में, अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में, सितंबर उन्नीस सौ संतानवे में, जुलाई उन्नीस सौ संतानवे में, तो उत्तर है अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे में। शिक्षक प्रशिक्षण संस्थाओं की स्थापना से पूर्ण रूप से अनुमति लेना अनिवार्य है। C R T, N C R T, S C R T, N C T, N C T E, इसके बारे में जो है यहाँ पर उत्तर है आपका एन सी टी ई। फिर आपका सातवां सवाल और अंतिम सवाल, शिक्षा तकनीकी केंद्र कार्य करते हैं हार्डवेयर उपागम पर या सॉफ्टवेयर उपागम पर या प्रणाली उपागम पर या इन तीनों उपागमों पर, तो उत्तर है इन तीनों उपागमों पर। तो इस प्रकार से आपके जो है महत्वपूर्ण सवाल हल होते हैं विषय 501 इकाई पाँच से। तो देखिए अगर आप 501 के बारे में जो है शॉर्टकट विधि से तैयारी करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर लिंक उपलब्ध है, वहां से आप जो है देख सकते हैं और इसे pdf में डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और अपने साथियों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।